Welcome to Shahi cooking. आज मैं आपके साथ खीमा मटर मसाला की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इसके इंग्रेडिएंट्स में मैंने लिया है ये वन लैप मिन्स्ड मटन, यानी कि खीमा लिया है मैंने। ये एक कप मैंने ग्रीन पीस लिए हैं, मटर लिए हैं, दो टोमेटोज़ लिए हैं मैंने, ऐसे बारीक काट लेने हैं। वन चॉप्ड ऑनियन, एक प्याज मैंने ऐसे बारीक काट ली है। Two tablespoon ginger garlic paste, बारीक कटी हुई हरी मिर्च लेनी है, जितना आप तीखा पसंद करते हो उस हिसाब से। ये होल गरम मसाला लिया है मैंने, ये बे लीव्स लिए हैं मैंने, चार लौंग लिए हैं मैंने, क्लोव्स, ये सिनेमन स्टिक्स लिए हैं मैंने, ये क्यूमिन सीड्स लिए हैं, ज़ीरा लिया है मैंने, ये एक बड़ी इलायची ली है मैंने ब्लैक। इस मसाला बॉक्स में से मैं two to three teaspoon coriander powder यानी कि धनिया पाउडर इस्तेमाल करूँगी, हाफ टी स्पून टर्मरिक पाउडर यानी कि हल्दी इस्तेमाल करूँगी, सॉल्ट टू टेस्ट। ये मैंने कुकर लिया है, मैं इसे कुकर में बनाऊँगी, आप चाहें तो ओपन पैन में भी बना सकते हैं। देखिए इसमें मैंने ऑलिव ऑयल यूज़ किया है, आप चाहें तो प्योर घी या बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे बहुत ही टेस्टी बनती है रेसिपी। देखिए इस कुकर में मैंने कुछ ऑलिव ऑयल ऐड किया है और ये गर्म हो चुका है। इसमें मैं ये ज़ीरा ऐड कर देती हूँ, सब गरम मसाले हैं उसे ऐड कर दूँगी मैं। इसमें मैं ये प्याज ऐड कर देती हूँ, ऑनियन। इसे भून लेना है हल्का सा। देखिए ये प्याज अच्छे से भून चुकी है, इसे ब्राउन नहीं करना है, इसे सिर्फ नरम होने तक ही भूनना है। अब मैं इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड कर देती हूँ।
ये हरी मिर्च है, इसको मैं ऐड कर देती हूँ। ये टमाटर हैं कटे हुए, इन्हें मैं ऐड कर देती हूँ। थोड़ा सा भूनेंगे हम इसे। इसमें मैं ये कुछ तीन टीस्पून धनिया पाउडर ऐड करती हूँ। ये हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड किया मैंने। सॉल्ट टू टेस्ट। इसे भूनना है कुछ दो तीन मिनट तक। इसका ऑयल सेपरेट हो तब तक। इसमें मैं ये खीमा ऐड कर देती हूँ। इसे भून लेना है। इसका कलर होने तक, इसका कलर चेंज होने तक इसे मैं भून लूँगी। देखिए, अगर आप थोड़ा ज़्यादा तीखा पसंद करते हो तो थोड़ी इसमें लाल मिर्च ऐड कर सकते हैं, कुछ आधी हाफ टी स्पून। इसमें मैं कुछ हाफ टी स्पून ऐड करूँगी लाल मिर्च पाउडर। इसका लीड कवर करके एक विसल आने के बाद इसे 10 मिनट तक स्लो फ्लेम पर इसे टेंडर करूँगी और उसके बाद मैं मटर ऐड करूँगी। देखिए, खीमा का कलर भी चेंज हो चुका है। मैं इस पर ये लीड कवर कर देती हूँ। देखिए, ये एक विसल आ चुकी है। अब इसे मैं 10 से 15 मिनट स्लो फ्लेम पर रखूँगी ताकि खीमा अच्छी तरीके से गल जाए। देखिए, इसे मैंने 10 से 15 मिनट स्लो पर रखा और मैं इसका अब लीड, लीड खोल कर देखती हूँ। कुकर ठंडा होने के बाद लीड ओपन करें आप और फिर देखिए, खीमा अच्छे से टेंडर हो चुका है। अब मैं इसमें मटर ऐड कर देती हूँ। इसे भून कर दो मिनट भून कर मैं फिर वापस से लीड कवर करूँगी और इस मटर को जो है मैं हल्का सा टेंडर कर लूँगी। या आप इसे लीड कवर ना करें और ऐसे ही खुले में भी इसे टेंडर कर सकते हैं। देखिए, खीमा मटर मसाला रेस्टोरेंट स्टाइल बन के रेडी है। अब मैं इसे डिश आउट करती हूँ। बहुत ही टेस्टी डिश बनी है ये। इसे आप घर की रोटी जो इंडियन चपाती होती है, तंदूरी नान या पाव के साथ भी इसे, नान के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं, ब्रेड के साथ। ये ब्रेकफास्ट में भी डिश यूज़ होती है। ये बहुत ही टेस्टी डिश बनी है, आप भी ज़रूर बनाइए।